नमस्कार, dream11 bago T10 में जो चौदह नंबर मैच केबीआर और एनएमएल के बीच में खेला जाएगा उसको हम डिटेल के साथ कवर करेंगे। pitch report, प्लेयर स्टैट्स और बनाएंगे दोस्तों आपके लिए एक विनिंग टीम। तो वेन्यू शॉन पार्क टिबागो का होगा, जहां से पिच बैटिंग को ज़्यादा मदद देगी और भाई ड्यू ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता है पिच को। इसी के साथ पेसर, ऑर्थोडॉक्स और ऑफ ब्रेकर, ये तीन बॉलर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो ऑर्थोडॉक्स यहाँ से हेल्प ले रहे हैं जो कंप्लीट ओवर कर रहे हैं, और ऑफ ब्रेकिंग बॉलिंग में अगर कोई एक ओवर भी करेगा तो डेफिनेटली विकेट निकालेगा। तो ऑफ ब्रेकिंग बॉलिंग कौन करेगा, ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कौन करेगा, पेसर कौन से अच्छे हैं, ये आगे चल के आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। इसके बाद भाई यहाँ से अब तक आपको बारह मुकाबला कंप्लीट होता मिल चुका है, जिसमें भाई दो मुकाबला बिना नतीजे के रहा था और दस मुकाबला कंप्लीट हो चुका है। तो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम की जहां से सात विनिंग आ रही है और बॉलिंग साइड से तीन विनिंग आ रही है, मतलब टॉस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपको अगर देखा जाए तो चेज करने वाली टीम थोड़ा सा स्ट्रगल करती नजर आएगी। एवरेज स्कोर पहली इनिंग में नब्बे के आसपास आ रहा है, तो जहां से हार्ड हिटर आपको पहली इनिंग में ही मिलेंगे, ठीक है। तो जो टीम पहले बैट करने आ रही है भाई उसके पक्ष में आप जीएल के लिए ज्यादा विनिंग टीमें भी क्रिएट कर लीजिएगा। रिसेंट फॉर्म का बात करें तो तीन में से दो विनिंग की है एनएमएल की टीम ने और केबीआर पांच में से दो विनिंग कर चुकी है, ठीक है। तो जहां से भाई क्लियर होगा कि जो एनएमएल की टीम है इसके विनिंग चांसेस ज्यादा रहेंगे। और इसी श्रृंखला में जो लास्ट एनकाउंटर दोनों टीमों ने इस श्रृंखला का मैच नंबर चार खेला था उसमें एनएमएल की टीम ने वॉन किया था बीस रन के साथ डिफेंड करते हुए, ठीक है। और चेज करने उतरी केबीआर जहां से चौहत्तर रन ही बना पाई थी। तो मतलब आज भी जो ज्यादा विनिंग चांस है वो एनएमएल के जाएंगे। तो अगर आप हेड टू हेड के लिए एसएल के लिए खेलेंगे तो ज्यादा विनिंग टीमें आप एनएमएल के पक्ष में रख सकते हैं, ठीक है। तो अभी बात करते हैं प्लेयर स्टैट्स के बारे में, उसके बाद दोस्तों क्रिएट करेंगे आपके लिए एक विनिंग टीम। तो यहां से भाई जो इंपॉर्टेंट है वो आमिर जगनू आ रहे हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में से, ओपनिंग करने आएंगे साठ, पच्चीस, चौंतीस, इससे पहले तीस, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और स्ट्राइक रेट इनका गजब का रहता है। इनके बाद भाई अरुण फिर का बात करें तो ये थ्री डाउन आएंगे, उतने अच्छे नहीं है। पहला इनिंग में बैट नहीं किया, उसके बाद सात आ रहा है, लास्ट में शून्य रन पर जल्दी आउट हुए थे और लास्ट में तो इनका जो सिलेक्शन था वो भी काफी ज्यादा था, तो सेफ नहीं है, रिस्की प्लेयर है। इनकी जगह पर मैं रेकमेंड करूंगा कि आप ब्रेंडन डेमल को रख सकते हैं। फोर डाउन जाएंगे तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डेमल सेवन डाउन जाएंगे तो इन्हें बल्लेबाजी करने का जो मौका है वो नहीं मिल पाएगा, तो ये जहां से रिस्की बनेंगे। तो भाई क्लियर कर दूं आपको, अगर आप एक विकेट कीपर ट्राई करने वाले हैं तो आमिर को रख सकते हैं, दो करेंगे तो व्रेंडर रामडेल को ट्राई कीजिएगा। फिलहाल मैं एक ही प्लेयर ट्राई करूंगा जहां से वो आमिर जगनू होंगे, ठीक है। और बल्लेबाजी की बात कर लेते हैं तो जहां से कामिल पौरन है जो ओपनिंग करने आते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है क्योंकि कभी कभार एक्स्ट्रा में इन्हें बॉलिंग करने का भी मौका मिलता है, ठीक है। पहली इनिंग में बैटिंग किया था, बॉलिंग नहीं किया था, पंद्रह रन आ रहे हैं। दूसरी में बॉलिंग किया, दो विकेटें आ रही हैं और बल्ले के साथ दस रन आ रहे हैं। लास्ट में बॉलिंग किया था, एक ओवर कंप्लीट करते तो डेफिनेटली विकेट निकाल देते और बाई लक शून्य रन पर आउट हुए थे। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई, एक लास्ट मैच के चलते ड्रॉप करने की गलती मत कीजिएगा। चार्ल्स का बात करें तो ये सेफ नहीं है गाइस, ठीक है। कभी कभार एक्स्ट्रा में बॉलिंग करते हुए एक आधी विकेट निकाल देते हैं, बट सेफ नहीं है, रिस्की बनेंगे आपके लिए, तो आप रिस्की टीम के लिए ही ट्राई कीजिएगा। टू डाउन जहां से थॉमस आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इनकी जगह पर टियॉन वेबस्टर इंपॉर्टेंट होंगे आपके लिए, तीन विकेट लास्ट में, इसके साथ उन्नीस रन और उससे पहले एक विकेट आ रहा है, उससे पहले दो विकेट आ रही है, ये दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है, तो विकेट टेकर रहेंगे आपके लिए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है।
इनके बाद भाई ट्रम्पिंग में आज जेड गॉल होंगे, जो ओपनिंग करते हैं, साथ में ऑफ ब्रेकिंग बॉलिंग भी कर लेते हैं। मौका मिलेगा अगर एक ओवर करने का तो डेफिनेटली विकेट टेकर बनेंगे। 107 रन इनके बल्ले से आ रहा है भाई, दो की स्ट्राइक रेट के साथ लगभग खेल जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। ओपनिंग करने ही आते हैं निकोलस, कभी कभार जल्दी भी आउट हो जाते हैं, कभी कभार पैंसठ रन की पारी भी खेल जाते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए ट्राइबल पिक में होंगे। अगर आप जीएल के लिए भाई एक रिस्की टीम क्रिएट करेंगे, उसमें आप एक दो टीमें निकोलस को ड्रॉप करते हुए भी बनाइएगा, क्योंकि अगर जल्दी आउट हो जाते हैं तो सिलेक्शन इनका बहुत ज्यादा रहता है। जल्दी आउट होंगे तो उस टीम में आपको रैंक करने का मौका मिलेगा। एस एल हेड टू के लिए तो इंपॉर्टेंट बनेंगे क्योंकि ओपनिंग करने आते हैं। जॉनसन भाई फाइव डाउन जाएंगे बैटिंग के लिए तो ड्रॉप कीजिएगा, ठीक है। निवेन थोड़े से रिस्की प्लेयर हैं, कभी कभार बल्ले के चलते थोड़ा सा बढ़िया खेल जाते हैं। एक इनिंग इनका सताईस रन का आया था, उसके बाद लगातार अगर मैचेस देखें तो चार इनिंग में कुछ खास किया नहीं है इन्होंने, ठीक है। एज ए फील्डर ही खेले, लेग स्पिन गेंदबाजी है तो एडवांटेज नहीं ले पाएंगे बॉलिंग के चलते, और इन्हें एडवांटेज जहां से मिला भी नहीं है, ठीक है। लास्ट चार इनिंग दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं बट विकेट नहीं ले पा रहे हैं, तो ऐसे अगर आप इन्हें फील्डर लगाना चाहते हैं तो टीम में लगा लीजिएगा, बाकी इनका कोई खास रोल आज आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अभी बात करते हैं भाई इनके बाद ऑलराउंडर सेक्शन की, तो जहां से ज्यादा डिमांडेड प्लेयर है विकास मोहन, देखते ही ड्रॉप कीजिएगा क्योंकि लास्ट इनिंग तीन इनिंग में बॉल नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर डेफिनेटली बनेंगे अगर बॉल करने आते हैं तो इनका अगर कोई अपडेट आएगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, फिलहाल पहले आपको इनको ट्राई नहीं करना है। मीका गोबिया सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑफ ब्रेकिंग में से बॉल करते आपको नजर आएंगे, ठीक है। विकेट टेकर बनेंगे, मैं बता चुका हूं, ऑस नहीं आता है पिच के ऊपर, तो ये सिक्स डाउन जाएंगे, बैटिंग के चलते इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, बॉलिंग के चलते बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जहां से अकेले ही इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। बाकी और प्लेयर की बात करें तो वो रिस्की बन जाते हैं। अल्फ्रेड ने भी कुछ खास नहीं किया, विकेट टेकर नहीं है लास्ट चार इनिंग में। इनके बाद भाई कैरन इसेक डेफिनेटली दो ओवर कंप्लीट करते हैं, पहली इनिंग में विकेट आया था बट उसके बाद लास्ट में इनका जो पिटाई है वो खूब हुआ था, इकोनॉमी रेट भी ज़्यादा चला जाता है और एट डाउन आते हैं खेलने के लिए, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की है, रिस्की टीम में आप इन्हें डाल सकते हैं। अजानी अब तक बैटिंग और बॉलिंग दोनों नहीं कर पाए, सिक्स डाउन जा रहे हैं तो एज ए फील्डर खेलेंगे, ड्रॉप कीजिएगा। तो जहां से अकेले भाई मिका बॉबिया यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी के रहेंगे आपके लिए ट्राइबल पिक। और बॉलिंग साइड की बात कर लेते हैं भाई, क्रिस्टो रामसर जी बॉलिंग करने नहीं आ रहे हैं, स्लो चाइना मैन बॉल रहे हैं, इतना एडवांटेज भी नहीं मिलेगा अगर बॉलिंग कर भी लेते हैं। फिलहाल लास्ट दो इनिंग बॉलिंग नहीं कर रहे हैं तो ट्राई मत कीजिएगा, हालांकि सिलेक्शन काफी ज्यादा है, जो नहीं जानते इनके बारे में वो डेफिनेटली ट्राई करेंगे बट आपको नहीं करना है, ठीक है। डिमॉन जॉनसन का बात कर लेते हैं जी, गाइस ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, तो आपको पहले बताया था कि ऑर्थोडॉक्स को मदद मिलेगा जहां से पेसर और ऑफ ब्रेकर बॉलर के साथ में, तो लगातार विकेट टेकर बन रहे हैं, ठीक है। तो देखिए कितना विकेट आ रहा है, लास्ट में एक विकेट निकाला, उससे पहले हैट्रिक लगाई, उसके पहले दो विकेट आ रहे हैं, फिर एक विकेट और शुरुआत में एक विकेट, ठीक है। तो लगातार विकेट टेकर बन रहे हैं और जहां से ये दो ओवर कर रहे हैं तो वहां से चांस क्रिएट करते हैं जी ज्यादा विकेट लेने का, तो इंपॉर्टेंट बनेंगे भाई डिमॉन आपके लिए। तो इनके बाद जहां से रिमोंड इंपॉर्टेंट है और वेरन चार्ल्स ये भी लगातार हर इनिंग में विकेट ले रहे हैं, तीन इनिंग जहां से भाई इनकी पांच विकेट आनी है, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। और एको जर्सिया बॉल नहीं कर पाए थे पहली इनिंग में, ऑफ स्पिन गेंदबाजी एडवांटेज नहीं ले पाएंगे तो इन्हें ड्रॉप कीजिएगा, ठीक है। तो और किसी के जहां से खेलने के चांसेस नहीं है, दोनों टीमें कम बॉलर्स के साथ खेलेंगी, ठीक है। तो अभी बात करेंगे दोस्तों विनिंग टीम के बारे में, तो चलिए ले चलता हूं आपको सीधा एप्लीकेशन के ऊपर। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ज्वाइन कीजिएगा टेलीग्राम के ऊपर, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। और लाइक का जो टारगेट है वीडियो में वो रहेगा टू हंड्रेड प्लस लाइक का, जहां से वन लिखा है बट आपको टू कर लेना है, जल्दी से कंप्लीट कर दीजिएगा मेरे इस टारगेट को मुझे मोटिवेट करने के लिए।
तो दोस्तों अभी आपके सामने है इस मैच का सबसे ज़बरदस्त टीम, ठीक है। अगर लाइना में चेंजेस नहीं होते, आप हंड्रेड परसेंट वॉर्न करेंगे गाइस मेरी इस टीम के साथ में। तो जहां से मेरे लिए कौन आ रहा है भाई, विकेट कीपिंग सेक्शन में आमिर को मैंने ट्राई किया है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है जहां से, ठीक है। टॉप ऑर्डर में खेलेंगे, बड़े स्ट्रोक है इनके पास, कभी भी बड़ी नहीं खेल सकते हैं। इनके बाद गाइस तो बैटर्स में बात करें तो भाई बेस्ट मेरे आज कैप्टन जाएंगे क्योंकि मैं सेफेस्ट खेलूंगा, तो इंपॉर्टेंट बनेंगे। चार्लिस काफी ज्यादा दमदार हैं बॉलिंग के और बल्ले के चलते, दोनों से आपको बेनिफिट देंगे। स्कॉडेंस इंपॉर्टेंट हैं बट कभी मिस हो जाते हैं, तो जीएल में ध्यान रखिएगा, एक दो टीमें क्रिएट कर लीजिएगा इनके बिना, ठीक है। सिलेक्शन काफी ज्यादा जाएगा। और फॉरन आ रहे हैं, ये भी ओपनिंग करेंगे, तो ये चारों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। बैटिंग के मैदान पक्ष में जाएगा तो बैटर्स जहां से ज्यादा ट्राई कर रहे हैं, इनके साथ मैंने जॉनसन को रखा है और जहां से भाई जेड गॉली को लेकर चला हूं, तो जहां से मैं पांच बैटर्स ट्राई कर रहा हूं, ठीक है। और अंडर में ज्यादा मुझे लगे नहीं अच्छे प्लेयर, तो मैं जहां से इंपॉर्टेंट जो पिक था वो गोबिया लगा था मुझे, तो मैंने इसको ट्राई कर लिया है, ठीक है। और बॉलर्स की बात करें तो भाई रेमंड्स आ रहे हैं जहां से, जॉचन आ रहे हैं और बी चार्लिस आ रहे हैं, ये तीनों काफी इंपॉर्टेंट है और विकेट टेकर हैं। तो ये होगा दोस्तों हमारा आज का प्रेडिक्ट टीम, ठीक है। तो वहीं अगर कैप्टनसी ऑप्शन का बात करें, अगर आप गाइस जीएल के लिए खेलने वाले हैं तो जहां से चार्लिस काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इनके बाद पॉटन को रख सकते हैं जीएल में, ठीक है। और नीचे देखें तो जॉनसन भी ज्यादा लोग ट्राई करेंगे जीएल में कैप, बट सॉरी ज्यादा लोग टीम में रखेंगे, कैप बनने के चांसेस बहुत ज्यादा कम है। इनके बाद भाई बॉलिंग साइड से जॉचन अच्छा विकल्प होगा, ठीक है। और अगर आप सेफ रहकर खेलना चाहते हैं हेड टू हेड के लिए और एसएल के लिए, तो वेबस्टर के साथ आप मौका दे सकते हैं जहां पर गोबी है, तो ये दोनों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक बार पॉज करके टीम को जरूर देखिएगा और जो टीम आपको देते हैं वही हमेशा को लगाते हैं गाइस, हारेंगे साथ में तो जीतेंगे भी साथ में।